फ़र्ज़ कीजिए कि आप एक प्लेन में बैठे हो और प्लेन को टेक ऑफ हुए अभी थोड़ा ही वक्त बीता है और उसके बाद खबर ये आए कि प्लेन से इमरजेंसी के साइन आ गए हैं। इमरजेंसी के साइन ऐसे आए कि प्लेन पिछले दो घंटे से लगातार हवा में चक्कर लगा रहा है, उसे Emergency Landing करनी है, उसे वापस आना है, जहां जाना है वहां नहीं जा पा रहा है। बताया यह गया कि उसके landing gears फंस गए हैं। landing gears यानी जो पहिया आपने देखा होगा प्लेन लैंड करते वक्त नीचे की तरफ आता है और फिर उस पहिए के सहारे लैंड करता है। ये कहा गया कि वो उसके हाइड्रोलिक सिस्टम में प्रॉब्लम आ गई है और उसके बाद आप कल्पना कीजिए कि प्लेन में उस वक्त क्या स्थिति रही होगी। प्लेन में जो स्थिति होगी ये प्लेन में बैठे लोग बता पाएंगे, लेकिन ज़मीन पे रात के आठ बजे के करीब जब ये खबर आती है तो ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे टीवी पे, सोशल मीडिया पे, Twitter पे, Instagram पे, हर जगह इसी की चर्चा होने लगती है और लोग लिखने लगते हैं कि प्रे फॉर उस प्लेन के, उस प्लेन का नाम लेकर के। प्रे, प्लेन जो है Tamil Nadu के Trichy से Sharjah जा रहा था और उससे प-, उसमें जब खराबी की सूचना आई तो ये कई लोगों ने कहा कि मेडे कॉल हुई है। मेडे कॉल हुई या नहीं हुई इसकी पुष्टि नहीं हो पाई, लेकिन मेडे कॉल होने का मतलब होता है कि अब वो खतरे के निशान के आगे बढ़ चुका है। मेडे आम, आमतौर पे जब बहुत ज़्यादा खतरा होता है तो मेडे मेडे कॉल दिया जाता है पायलट के तौर, तरफ से। फिर उसके बाद सब लोग ये सारे ट्वीट आने लग गए। फिर उसके बाद ये पता करने लग गए कि ये प्लेन कब लैंड करेगा, उसका जो एरो साइन था वो दिखाने लग गए। हमारे साथी नावेद हैं, वो प्लेन के बारे में थोड़ी जानकारी देंगे। फिर प्लेन लैंड किया तो प्लेन के लैंड होने से आखिरी एक घंटे में क्या हुआ, कैसे लैंडिंग हुई, ये सब कुछ बताएंगे। अब फिलहाल प्लेन लैंड कर चुका है, आप सबको पता चल गई होगी ये बात, लेकिन उससे पहले क्या हुआ, जी नावेद बताओ।
अ, ये जो है, ये जिस प्लेन की बात कर रहे हैं हम, वो Air India Express का प्लेन था, है ना। उसका, अ, जो नंबर था वो ए एक्स बी सिक्स वन थ्री था और बोइंग का जेट था ये, बोइंग सेवन थ्री सेवन, जो कि काफ़ी कॉमन पाया जाता है पैसेंजर एयरलाइंस में।
बड़ा प्लेन होता है।
हाँ जी, तो, अ, ये था, ये यहाँ से Trichy जो है एयरपोर्ट तिरुचिरापल्ली का, अ, Tamil Nadu से, वो वहाँ से जा रहा था, श-, यहाँ पे उसके शर-, Sharjah पर जा रहा था। तो यहाँ पर जाते हुए बीच में जब वो उड़ा तो फिर वहाँ पे पायलट ने ये महसूस किया कि landing gear में कुछ प्रॉब्लम है। ये महसूस करने के बाद वहाँ पे टेंशन बढ़ी कि यार कैसे करेंगे इसको, क्या लैंड करेंगे, कुछ, अ, समस्याएं पाई गई। तो फिर उसके बाद जो है ये, अ, बात चलने लगी कि फ्यूल जो है उसका फ्यूल गिराना चाहिए, है ना, फ्यूल उसका हटाना चाहिए और बेली लैंडिंग करवानी पड़ेगी क्योंकि landing gear खुल नहीं रहा है। तो बेली लैंडिंग का भी मैं यहाँ पे बता दूं कि, अ, बेली आप जानते हैं कि बेली, अ, मनुष्यों के इस भाग को बोलते हैं, उसी तरह प्लेन में भी जो नीचे वाला भाग रहता है, निचला भाग रहता है, उसको बेली कहते हैं। तो जब landing gear नहीं खुलते हैं तो, अ, प्लेन के इसी भाग के बल पर लैंडिंग करवाई जाती है, तो उसको बेली लैंडिंग कहते हैं। अलग-अलग वजहों से हो सकती है। कई बार ये होता है कि पायलट खोल नहीं पाता है landing gear को, या फिर मैकेनिकल वजह हो जाती है, जैसे कि इसमें बताई जाती है कि landing gear खुल नहीं रहा है।
देखिए पायलट तो खोलेगा, पायलट को तो जब ये आमतौर पे जब टेक्निकल प्रॉब्लम होती तभी होता है। ये जो बात नावेद ने बताई कि फ्यूल गिराने की बात हो रही थी, फ्यूल गिराने की बात इसलिए हो रही थी कि जब प्लेन टेक ऑफ करता है तो एक तय मात्रा में फ्यूल लेके उड़ता है जहां उसको निर्धारित दूरी तय करनी है।
लेकिन उस फ्यूल के साथ वो लैंड नहीं कर सकता क्योंकि वो प्रेशर जनरेट होता है और कई बार उसमें आग लगने की चांसेस होते हैं। इसलिए जब भी प्लेन लैंड होता है तो तब तक वो फ्यूल लेवल उस नीचे तक आ चुका रहता है, तेल कम हो जाता है वो, क्योंकि ईंधन खप चुका रहता है। आप भरे हुए ईंधन के उसके साथ जो ये प्लेन का विंग होता है वो उसकी, उसका फ्यूल टैंक होता है। तो फ्यूल टैंक आप समझिए कि वो लैंड करेगा और प्रेशर जनरेट होता है तो कई बार आग लगने की बहुत ज़्यादा आशंका होती है। इस बार भी जब बेली लैंडिंग की बात आई तो बेली लैंडिंग बहुत अपने आप में बहुत टफ चीज़ मानी जाती है और ऐसा होने पे कई बार आपने अगर वीडियोस में देखेंगे आप सर्च करके भी तो वो चिंगारी निकलती है और उससे आग लगने की कई बार आशंका होती है। 140 पैसेंजर थे, सबकी सांसें अटकी थी, उनके तमाम रिश्तेदार के साथ तमाम जो लोग हैं हमारे जैसे आपके जैसे, उनको ये चिंता होने लगी कि ये प्लेन कैसे लैंड करेगा। बोइंग 737 विमान था, फिर क्या हुआ?
तो हादसे की आशंका थी। उस बीच ये सोर्सेज के मुताबिक ये मैं कोट कर रहा हूँ कि वहाँ पर इस तरह का वो किया गया कि अब रेसिडेंशियल एरिया के ऊपर हम लोग उड़ रहे हैं तो यहाँ पर तो हम फ्यूल गिरा नहीं सकते इस तरह से, ये ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। तो वहाँ पर फिर बातचीत चली, DGCA की तरफ से ये आया कि हम ये पूरी जो सिचुएशन है उसको पूरी तरह से मॉनिटर कर रहे हैं। फिर सेफ लैंडिंग के लिए उन लोगों ने जो भी अपने व्यवस्था की जा सकती थी उसको किया। फिर बाद में अभी हाल ही में DGCA की तरफ से ये आया है कि वहाँ पर जो प्लेन था, प्लेन के अंदर कोई भी landing gear खोलने की कोई समस्या नहीं थी, उसको उन लोगों ने वहीं पे फिर, लेकिन क्योंकि अब आशंका हो गई पैदा और दिक्कत बढ़ सकती थी, तो उन लोगों ने फिर वहीं पर उसको, ये मिनिस्ट्री ऑफ Civil Aviation की तरफ से भी आया है कि वहीं पर फिर उसको प्लेन को उतरवाया गया।
नहीं तो इसमें प्लेन नॉर्मल लैंड किया है?
हाँ, प्लेन नॉर्मली लैंड किया है, गियर जो थे वो ओपन हो गए, नॉर्मली लैंड हुई, बेली लैंडिंग की ज़रूरत नहीं पड़ी।
वहाँ से कुछ तस्वीरें आई हुई एयरपोर्ट से, क्योंकि मैं जब देख रहा था तो बहुत सारे बहुत सारी तस्वीरें हमने देखी जब फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ एयरपोर्ट की तरफ रन कर रही थी, एक पूरी एकदम इमरजेंसी सिचुएशन थी, एकदम अलार्मिंग सिचुएशन थी। आ, सोनल हमारे साथी, उनके पास जो है कुछ तस्वीरें जी दिखाइए।
देखिए, पहली तस्वीर अभिनव मेरे पास जो है वो तो ये लैंडिंग की है जो सब देखना चाह रहे थे, ये वो रूट था।
प्लेन ये लैंड कर रहा है,
हाँ, ये लैंड करने वाला है, किसी ने दूर से इसे रिकॉर्ड किया है। इसके बाद फिर लैंडिंग के बाद जब पैसेंजर्स निकल रहे थे, एक तस्वीर उनकी आई है। इसके बाद मैं आपको वो तस्वीर दिखाती हूँ जब
तो ये ये रात के टाइम ही, ये इसी अभी थोड़ी देर पहले की तस्वीर है। आप देखिए ये लोग आरती लेकर के आरती करने लग गए और प्रार्थनाएं कर रहे हैं, ये वहाँ से तस्वीरें आ रही हैं। एक, एक पैनिक, एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो गई थी कि लोग पैनिक में थे।
हाँ, ये उस वक्त की तस्वीर है जब तक प्लेन लैंड नहीं हुआ था। लोग आ, मतलब दुआ करने लगे कि सेफ लैंडिंग हो जाए, क्योंकि बेली लैंडिंग अपने आप में बहुत ही rare of the rare times में और जैसा आप कह रहे हैं रिस्क भी बहुत जुड़ा हुआ है।
risky process है।
इसके बाद जब सेफ लैंडिंग हो गई, ये उसके बाद की तस्वीरें हैं। आप देखेंगे कि
हाँ, प्लेन यहाँ से गुजरता हुआ हमें दिखा रनवे पे, और फिर लोग तालियां बजा, लोग यहाँ पे तालियां बजा रहे हैं।
हाँ हाँ ये जस्ट ये डॉक्टर्स और फायर फाइटर्स, बाकी सारी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए प्रिपरेशन जो हो रखी थी Trichy Airport पर, ये वो लोग थे।
और
तो जब सेफ लैंडिंग हो गई तो उन्होंने भी रिलीफ फील किया। ये तस्वीरें हैं।
आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ये एम्बुलेंस का बहुत बड़ा जत्था है यहाँ पे।
ये
ये Vijay को मैं चाहूँगा ये देखिए, ये दिखाइए, यहाँ पे एम्बुलेंस इतनी सारी लगातार बिल्कुल एक लाइन से खड़ी थी, जो जो वहाँ पे मतलब अगर कोई भी सिचुएशन में इस तरह की कंडीशन बनती है कि यहाँ पे देखिए डॉक्टर्स की टीम भी आप देख सकते हैं, इतनी लंबी डॉक्टर्स के बिल्कुल पूरा तैयार रखा हुआ था कि अगर कोई भी इस तरह की सिचुएशन बनी, यहाँ पे भी एम्बुलेंस रखी हुई है, कोई भी सिचुएशन बनी, अगर कोई एक्सीडेंट होता है, लोग घायल होते हैं, तो तुरंत जल्द से जल्द उन लोगों को उपचार के लिए ले जाया जा सके।
मतलब आप समझिए कि ये क्राइसिस की स्थिति थी। इस तरीके से यहाँ फायर ब्रिगेड की टीम थी, यहाँ एम्बुलेंस थी, यहाँ डॉक्टर्स की टीम थे। ये पूरी तैयारी से थे कि कुछ भी हो, किसी भी स्थिति के लिए जो प्रशासन है वो तैयार रहे। और क्योंकि ये सिर्फ कहने सुनने की बात नहीं थी ये कि हवा में कोई बात हो गई हो, ये एक्चुअल में ग्राउंड पे हमें दिख रहा था कि एक पूरी तरीके से पैनिक सिचुएशन थी। दुष्यंत जी हमारे साथ इस खबर पे काम कर रहे थे, क्या खबर आई और क्या इसका फिर आखिर में लास्ट अभी रिपोर्ट क्या है?
देखिए, एएनआई ने मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के हवाले से एक ट्वीट किया है और उसमें लिखा है कि भाई वो बता भी चुके हैं हमारे पहले साथी कि फ़्लाइट की सुरक्षित लैंडिंग हो गई है और ट्वीट में हाइड्रोलिक खराबी जो बता रहे थे उसका कोई ज़िक्र अभी है नहीं। और अभी ये जांच का विषय है कि भाई जब हाइड्रोलिक खराबी आ जाती है तो क्या उसका एग्जैक्ट मतलब यही है कि जो पहिए हैं वो नहीं खुलेंगे, हमें नहीं पता है। लेकिन टीवी पर जो कुछ भी चला उससे एक माहौल बना, लेकिन अच्छी बात है कि कुछ भी अनहोनी हुई नहीं है।
आप लोग तक पहली पहली सूचना जब आपके फ्लैश हुए एनआई से या फिर जो भी एजेंसी जो आपके सोर्सेज है उससे क्या पहली सूचना आई?
नहीं, वो यही थी कि भाई एक Trichy Airport के आसपास एक विमान है, बताया गया कि एयर इंडिया का विमान है और वो काफ़ी देर से वो हवा में उड़ रहा है। और फिर और अपडेट आई कि भाई इसका जो फ्यूल है असल में उसको ख़त्म किया जा रहा है क्योंकि उसमें एक हाइड्रोलिक टेक्निकल प्रॉब्लम बता रहा है जिसकी वजह से शायद उसके पहिए लैंडिंग में नहीं खुलेंगे, इसीलिए उसका ईंधन ख़त्म किया जा रहा है। बहुत देर से वो हवा में डोल रहा है। फिर इस दौरान पता चला कि एयरपोर्ट पे काफ़ी प्रिकॉशंस प्रिकॉशनरी स्टेप्स ले लिए गए हैं, काफ़ी एम्बुलेंस वगैरह वहाँ खड़ी कर दी गई हैं, लेकिन फ़्लाइट जो है ठीक ठाक लैंड हो गई और वही एक अच्छी बात है।
देखिए, ये जो आ, हमने वो चक्कर देखा, सर्कल देखा, प्लेन इतनी देर तक हवा में घूमता रहा, तो वो इसमें जो फ्यूल है वो गिराया नहीं जाता। इस प्रोसेस को कई बार होता है, इसमें इस प्रोसेस में फ्यूल को ख़त्म किया जाता है, उस लेवल पे लाया जाता है जिस लेवल पे लैंडिंग हो सकती है। तो हम इसके एक्सपर्ट नहीं हैं, लेकिन जितनी समझ कहती है वो इसी प्रोसेस में प्लेन को इतनी देर तक वहाँ पे घुमाया गया ताकि उसका फ्यूल कम किया जा सके और उसके बाद लैंडिंग के लिए उसको लाया जा सके।
जो सूचना आई, अब क्या इमरजेंसी थी, क्यों प्लेन वापस आया, ये सब जांच का विषय है और DGCA इसकी प्रॉपर जांच करेगा। DGCA इसकी अथॉरिटी होती है, प्लेन जितने भी उड़ते हैं सबको मॉनिटर करता है वो, और आ, कुछ भी गड़बड़ होने पे वो कार्रवाई या फिर दिशा निर्देश जो भी जारी होते हैं वो DGCA की तरफ से जारी होते हैं। अब इसकी जो रिपोर्ट आएगी उस पर हमारी नज़र रहेगी, लेकिन ये अपने आप में बहुत हतप्रभ कर देने वाली खबर थी। कई सारे लोगों के मैसेजेज आए, कई सारे लोगों के फ़ोन कॉल्स आने लगे कि ऐसा कुछ हुआ है क्या। ये जो जानकारी थी हमने आप तक पहुंचाई, इसके आगे की जो अपडेट होगी वो भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। नमस्ते, मेरा नाम अभिनव पांडे, मेरे साथ कैमरे के पीछे मेरे साथी Vijay हैं। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।